ज्योतिष विद्या के अनुसार लौंग के कई प्रकार के टोटके किए जाते हैं। हालांकि हर किचन में होता है लौंग, और जिससे घर में उपस्थित किसी भी तरह की नकारात्मक शक्तियों को आप दूर कर सकते हैं। साथ ही पॉजिटिव एनर्जी का घर में वास होता है। तो लौंग का एक छोटा सा उपाय जो आपके जीवन और आपके किस्मत दोनों को ही बदल सकता है। वैसे तो कई बार क्या होता है, हम बहुत मेहनत करते हैं पर उसके फल नहीं मिलते। कई बार ये भी होता है कि आप जो करते हैं लोग कॉपी करके आपको आगे बढ़ जाते हैं, पर आप वहीं रह जाते हैं। ऐसे में आज हम आपको लौंग के कुछ खास उपाय बताएंगे जो न सिर्फ जीवन में आपको धन की प्राप्ति करवाएगा, बल्कि शत्रु विरोधी आपसे बहुत पीछे रहेंगे। तो आज चलिए हम जानते हैं, अगर आपको लगे कि जीवन में धन नहीं आ रहा है, तब ऐसे में एक काम करें। बहुत मेहनत करने के बाद धन ना आए, तब मंगलवार या शनिवार के दिन आप एक नींबू और चार लौंग लेकर हनुमान जी के मंदिर जाएं, हनुमान जी के सामने बैठ जाएं और एक मंत्र है, पढ़िए, ओम श्री हनुमते नमः, ओम श्री हनुमते नमः। फिर उस जो नींबू है उस पर चार लौंग अलग-अलग जगह आप लगा दें। इस मंत्र को आपको 21 बार बोलना है, ओम श्री हनुमते नमः। इसके बाद नींबू को अपने पास रख लें और सारा दिन रखें। जीवन में जो भी परेशानी है वो समाप्त होगा। शाम में क्या करेंगे, इस नींबू को कहीं भी पीपल के वृक्ष के नीचे छोड़ दें या फिर मिट्टी उट्टी में दबा दें, घर में नहीं, घर से बाहर। तो ऐसा करने से जीवन के ढेर सारे जो चीज़ें आपको किस्मत से मिलनी है, नहीं मिल पा रही है, वो आपको मिल जाती है। बहुत सिंपल है, पर इसका उपाय बहुत कारगर है। किसी भी बाधा को दूर करने के लिए, चाहे वो किसी किसी ने आप पर टोटका किया है, वशीकरण किया है, अगर इससे भी आपको बचना है तो रोज़ सुबह जब आप पूजा करते हैं, आरती करते हैं, तो दीपक में दो लौंग डाल दें। आप चाहें तो कपूर में दो लौंग डालकर भी आप जलाकर आरती कर सकते हैं। सारे बिगड़े काम बनने लगते हैं। बहुत सिंपल है, आपको ज़्यादा कुछ तामझाम भी नहीं करना, बस मन में सुकून आएगा, शांति आएगी। और ये उपाय आपके जीवन के बहुत सारे जो आपका हक है खुशियों पर, वो भी आपको आसानी से मिलेगा। सिंपल उपाय है, डेली यूज में कर सकते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।